हलो सुपर इंवेस्टर्स बात करेंगे वारी रिनेरबल टेक्नोलोजीस के बारे में जिसमें आज भी हमें थोड़ी गिरावट दिखने को मिली 0.50% की 1493 रुपीज पर क्लोस जुआ है वारी का शेर जो की देखा जाए तो जब खुला था तो 1534 रुपीज तक गया था निफ वारी के वारी के शेर में देखने को मिला करीब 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 द्दी को बिली आज भी बट positive बात यह है कि share अभी गिरनी रहा है कम से कम sideways जा रहा है 1-2% का उपर नीचे होकर sideways जाने की कोशिश कर रहा है मतलब ये rate के आसपास जो है 1500 रुपीज के आसपास share अपना position hold करने की कोशिश कर रहा है कम से कम इसमें गिरावट नहीं हो रही है यही positive बात है हमारे लिए अच्छली देखा जाए तो अभी SM stage 3 में है तो देखा जाए तो तेजी बन सकती थी बड़ अभी भी market को valuation ज़्यादा लग रहे है वारी के जिसके कारण कुछ तेजी नहीं आ रही है और ना ही कोई बड़ी update है ना ही कोई split है ना ही कोई bonus है ना ही कोई order की news है और investor meet हुआ था उसका भी outcome कुछ आया नहीं है अगर ऐसा कुछ news आ जाए कि बड़े fund house ने कुछ buying किया है वारी में ऐसा कुछ हो जाए तो फिर से तेजी बन सकती है नहीं तो फिलाल जैसा कि मैंने आपको बताया market उपर जाएगा तो थोड़ा बहुत उपर जाएगा market नीचे आया है तो थोड़ा बहुत नीचे आएगा ऐसे ही चलते रहेगा और market में अगर भयंकर गिरावट होई तो load circuit भी लाग सकता है और market में भयंकरती जी रही तो हमें अपर circuit भी देखने को मिल सकता है वारी में बट short term के लिए अभी वारी को oid करना चाहिए बट long term वाले इसको hold कर सकते है long term के targets क्या रहेगे ये मैं बता सकता हूँ and friends अगर आपको short term के लिए rocket share या long term के लिए multi bagger share चाहिए होगा तो whatsapp करके पूछ सकते हो 954585 0000 इस नमबर पर Thank you friends